मस्कार दोस्तों कोई तायाद यूटूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है संपूर्ण हिंदी विशे की तैयारी को आगे बढ़ाते हुए आज की क्लास में हम करेंगे हिंदी साइटे के वस्टोनिस्ट परशन है हिंदी साइटे के उन में तब पूरण वस्टोनिस्ट परशनों को हम करेंगे जो की परिक्षा में बार बार पूछे जाते हैं आज की क्लास से आपकी परिक्षा में कई सारे परशन आपको देखने को मिलेंगे 120 परशनों को हम करने की कोशिस करेंगे 50 परशनों को हम पहले कर चुके हैं तो आगे की परशन जो हमारे रहते हैं उनको हम करने की कोशिस करेंगे तो आज की क्लास होगी आपके लिए काफी मददगार साबित होगी जिस भी परिक्षा में हिंदी साहिते समंदी परशन पूछे जाते हैं आपकी कोई परिक्षा हो जिसमें हिंदी साहिते से समंदी परशन पूछे जाएंगे उन सभी के लिए ये क्लास मददगार साबित होगी तो शुरुआत कर लेते हैं आज की क्लास की तो परशन संख्याम 50 तक पहले कर चुके हैं उर्मिला के विरह मेमानवता की पुकार यह अधिक सवबाविक है साथ ही गरीमा की नियूनता नहीं यह विश्यव व्यापी है कथन किसका है तो यह जो कथन है डोक्टर नगेंदर जी दुआरा कहा गया है उर्मिला की विरह मेमानवता की पुकार है यह अधिक सववाविक हैं बढ़ते हैं आगे अगला पर्षन हमारा पर्षन संख्या 51 सुमित्रा नंदन पंत आलोचना के छेतर में किस की पहली पुस्तक है यानि कि सुमित्रा नंदन पंत नामक जो पुस्तक लिखी गई है आलोचना के छेतर में वहकिस विद्वान की पुस सम्बंद नहीं और वेपर की या नाई का नहीं यह कथन की सालोचक का है तो यह कथन कहा गया है सूर्दास की नाई का जो है सूर्दास की जो राधा के सम्बंद में जो है कहा है हजारी परशाद दिविवेदी जी ने बढ़ते हैं आगे अगला परशन हमारा परशन संक्यातर बढ़ते हैं आगे अगला परशन हमारा देखते हैं मासलवाद के परवर्तक कौन माझे जाते है मासलवाद के परवर्तक जो है रमेश वर्शुकल अंचल जी मानने जाते है और हालावाद के परवर्तक बच्चन जी मानने जाते है ये भी आपको ध्यान रखना है बढ़ते हैं आगे परशन संख्या पच्पन किसके काववे में रोमांस तो है लेकिन निराशा और दुख जनित तो यह किसके बारे में कहा है तो नरेंदर शर्मा जी के काववे के बारे में ये कहा है कि इनके काववे में जो है रोमांस तो है लेकिन निराशा और दुख जनित तो बढ़ते हैं आगे अगला परशन हमारा परशन संक्या छपन हालावाद के परवर्टक अभी मैंने बताया था हरीवन्स राय बच्चन और मासलवाद के परवर्टक रमेश्वर शुकल अंचल जी तो ये दोनों परवर्टकों से भी सम्मंदित काफी सारी परशन परिक्षाओं में पोछे जाते हैं चायावाद के परवर्टक, परगतिवाद के परवर्टक, परियोगवाद के परवर्टक, मासलवाद के परवर्टक, हालावाद के परवर्टक जो है काफी सारे परशन हमें देखने को मिलते हैं तो देख लेते हैं आगे अगला परशन हमारा परशन संक्या 57 हालावाद का समय काल क्या माना जाता है तो हालावाद का समय काल माना जाता है 1933 से लेकर के 1936 तक ये काल जो है हालावाद काल का समय कहलाया जो कि हमारा ये जो काल है ये एक तरह से हम कहें तो छायवाद यूग के अंतरगत ही आता है छायवाद यूग के जब समापती होने जा रही है और परग्यतिवाद के जब शुरुआत होती है उनी के बीच के जो काल रहा है हमारा वो हालावाद काल कहलाया है जैसे कि 1850 वी से ले करके बारतेंदू अरिष्चंदर के जनम से 1900 तक जो है बारतेंदू यूग माना जाता है उसके बाद 1900 से ले करके 1920 तक 18 या 20 तक हमारा द्विवेदी यूग आया उसके बाद 1926 तक हमारा चायवाद यूग कहलाया तो 36 से पहले यानि 1933 से लेकर जब जो है परगतिवाद की जो थोड़ी थोड़ी परविर्तिया आने लग गई थी तो महीं से जो है हालावाद की शुरुवात भी हुई थी और जो ये 20 का काल हमारा हालावाद का समय कहलाया उसके बाद बात करें आगे परशन संख्या 58 हालावादी कवीता को व्यक्तिक कवीता किसने कहा हालावादी कवीता को व्यक्तिक कवीता कहने वाले जो विद्वान हुए वे रहे व्यक्तिक कवीता कहने वाले विद्वान हुए है डॉक्टर नगेंदर जी यह यहाँ पर टाइपिंग मिश्टेक के करियान नहीं हुआ तो आंसर आप डॉक्टर नगेंदर लिख सकते हो तो डॉक्टर नगेंदर ने जो है चायवाद यूग से के जो बाद का यूगरा चायवाद का अंत जब होने लगाया था और परगति बाद के यूग से जो पहले का यूगरा उस काल की जो कवीता है उनको क्या कहा है व्यक्तिक कवीता यह आपको ध्यान रखना है उसके बाद बाद करें आगे पर्शन संक्या 69 हालावादी कवी कव्य को मस्ती उमंग और उल्लास की कवीता किसने कहा हालावादी कव्य कव्य को मस्ती उमंग और उल्लास की कवीता कहने वाले विद्वान हुए हजारी परशादि विवेदी इसके बाद करें आगे अगला परशन हमारा भर doomed शबब्यक्ति वादी कवीता का प्रमुक्सवर निराशा का है, अवशाद का है, थकान का है, टूटन का है, चाहे किसी भी परीपेख्षे में हो, कतन किसका है, तो ये कतन जो है, रामदश मिश्र जी का है उसके बाद देख लेते हैं अगला पर्शन व्यक्तिवादी गीती कवीता की सभी प्रविर्तिया प्रेम निराशा वेदना समाजिक चेतना किसके कवे में लक्षित होती है ये जो व्यक्तिवादी गीती कवीता के जो सभी प्रविर्तिया है प्रेम परचनशनख्या। 62, हशरीरिप्रेयम के स्तान पर श्रीरिप्रेयम को जिन्होंने तरजी दिया है। आगे उसके बाद देख लेते हैं परचन संख्या। 66 मूलते प्रेम योवन और सौंध्रिय के कवी माने जाते हैं कौन रमेशवर शुकल अंचल जी जिनोंने माशलवाद के परवर्त के परवर्त तक माने जाते हैं बढ़ते हैं अगे अगला फर्शन हमारा पर्शन संक्या 67 67 हलावादी कावे को शही रोमान सोरकुन ठाका कावे किसने माना तो डोक्टर भारत वाज ने उसके बाद देख लेते हैं आगे पर्शन संक्या 68 हलावाद परचलित कब से हुआ तो हलावाद जो है वो परचलित कब से हुआ बच्चन की मदूशाला से जब उस समय इसका माना जाता है अलावाद का जो वो मैंने अभी आपको बताया था 33 से 1936 तक लेकिन 1935 में जो है हरिवन्स राइ बच्चन की मदूशाला जो कवीता निकली तो उसी से जो है अलावाद जो है परचलित हुआ बढ़ते हैं आगे अधिक परचलित हुआ यानि जो है इसका पीक का समय हम कह सकते हैं लावाद का 1935 मदूशाला के जो है समय से बढ़ते हैं आगे अगला परचन हमारा देख लेते हैं 69 किसकी रचनाव में आतम संदे और मनुशे की भावना सरवादिक पाई जाती है तो किसकी रचनाव में आतम संदे और मनुशे की भाव सब से अधिक पाये जाती है वहारींवान्स रायAyुठ बच्चny कि बढ़ते हैं आगे अगला पर्चन संक्यामिश Vincent सबहीए प्रचन की रचनच खोय में श्री में शामिल है वह थारा इक अगला प्रचन। करदा है रिए दियान नहीं रहा तो यह देख रहेते हैं मदूशाला बाला गला जो सुन वद्ध में बोलने लग जाते हैं तो थोड़ा सा इसके लिए माफि चाओंगे अगला पर्शन मिक था देख लेते हैं चायवाद का जो दूसरा उनमे शयन कहलता है, क्या कहलता है? उत्तर चायवाद बढ़ते हैं आगे अगला परशन परशन संक्या बैतर उत्तर चायवाद को चायवाद का दूसरा उनमेश किसने कहा उनमेश किसने कहा दूसरा उनमेश चायवाद को जो है उत्तर चायवाद को किसने माना है वो है हजारी परशन दिविवेदी जी उसके बाद देख लेते हैं परशन संक्य और व्यक्तिक उसके बाद देख लेती है आगे परसंट संक्या 74 चयद्र अच्छायवाद को सवचंद का वेदारा किसने कहा तो उत्तरा यद्धारा नाम देने वाले विद्वान है आचारी राम चनजर शुकुल वेरी वेरी इंपोटेंट पर्शन है यह कई बार परिक्षाओं में पूछा जा चुका है बरते हैं आगे गनपती चंदर गुप्त ने उत्तर चायवाद की को कितनी धाराओं में बाटा तो गनपती चंदर गुप्त ने उत्तर चायवाद को जो है तीन धाराओं में बाटा हैं कौन-कौ से गणपते चंदर गुप्त ने उत्तर चहायवाद को जो है तीन दाराओं में बाटा कावैदाराओं में बाटा है बढ़ते हैं आगे परसन्संखिया तर हालावाद की परगति पर्योग का पूरवाबास किसने कहा आ यानि हलावाद जो है परगतिवाद और पूरो परियोगवाद का पूरो आबास मतलब पूरो में आबास होने लग गया था परगतिवाद और परियोगवाद का तो ये कहा डोक्टर बच्चन जी ने बढ़ते हैं आगे परशन संक्या सतेतर हरीवन सराई बच्चन का जनम कब है तो ये बढ़ते हैं आगे किसा इत्यकार का जनम और 1907 में हुगा है ये आपको बताना है बढ़ते हैं आगे अगला जो हमारा पर्शन है पर्शन संक्या लेकिन इसका जो परकाशन वर्ष है 1935 मैंने आपको बताया था मदुशाला का परकाशन वर्ष जो है 1935 है बढ़ते हैं आगे अगला पर्षन हमारा पर्षन संख्या 89 हरिवन्स राइ बच्चन का पर्थम जो परकाशित काव्य संग रहे है वो कौन सा रहा है वो है तेरा हार हरिवन्स राइ बच्चन का पर्थम हरिवन्स राइ बच्चन का पर्थम जो है हरिवन्स राइ रचित पर्थम का व्य संग रहे है मदुशाला हरिवन्स राइ बच्चन का पर्थम परकाशित वही तेखो इस में पर्षन में और इस पर्षन में कितना जो आपको लगेगा क ये confusion करने वाला पर्शन है सेम पर्शन है दोनों लेकिन थोड़ा सा अंतरे इसमें हम समझ सकते हैं हरिवन्स राई बच्चन दुआरा रचित पर्थम का वे संग्रे रचित पर्थम का वे संग्रे माना जाता है मदूशाला जो कि 1933 में रचित है लेकिन पर्शन वर्श 1935 लेकिन हरिवन्स राई बच्चन का पर्थम पर्खाशित का वे कौन सा है ये है तेरा संग्रे जो कि 1935 से भी पहले पर्खाशित हो चुका है बढ़ते हैं आगे अगला पर्शन हमारा पर्शन संख्या असी उमर ख्याम के रूबियों का अनुवाद किसने किया तो ये किया हरिवन्स राई बच्चन ले बढ़ते हैं आगे पर्थल संख्या बच्चन को किस केर्थि के लिए साहिते अकादमी पुरुसकार मिला तो दो चट्टाने केर्थि के लिए जो है बच्चन को साइत है कादमी पुरुसकार मिला बढ़ते हैं आगे बच्चन की जो ये थोड़ा टाइपी मिस्टेक है भी बच्चन की आतम कथा कितने खंडों में परकाशित है तो च्यार खंडों में परकाशित है बच्चन की आतम कथा क्या भूलू क्या याद करू नीड का निर्मान फिर बसेरे से दूर और दस दुआर से सोपान तक इनको आपको इसी तरह याद रखना है क्योंकि करम वाइज भी परशनों को पूछा जाता है बढ़ते हैं आगे परशन संख्या हमारी 83 निशा निमंतरन में संकलन है गीतों का बढ़ते हैं आगे निशा निमंतरन क तो ये है 13 पंक्तियों में और निशा निमंतरन का पर्थम गीतों समाना जाता है तो दिन जल्दी जल्दी ढ़ता है और ये निशा निमंतरन किसकी रचना है ये जो है हरिवन सराई बच्चन जी की है बढ़ते हैं आगे मदुशाला में संकलेत रूबियों की संख्या कितनी मानी जाती है तो 135 जाना जाता ऑब सहब देख है आगे परशंट मदुशाला की रूबियों कितनी और रचीत रचीत है और इसके पहले हमने जो है निशा निमंतरन की जो कितनी कितनी पंक्तियों में रचीत है वह celebration of a AC जो ठेप निशा निमंतरन की रचीत है और लेकिन चार चार पंक्तियों में जो है मदुशाला की ये पंक्तियों में रचीत रचना है बढ़ते हैं आगे परशन संक्या नवासी मदुशाला को मादक्ता का अक्षय है मादक्ता का अक्षय है ये किसने कहा ये कथन किस विद्वान का है मदुशाला जो है हरीवन्स राइबच्चन की जो रचना है वो मादक्ता की अक्षय है ये कथन काहा है पंत जीने सुमित्रा नंद पंत ने उसके बाद देख लेते हैं सम्हो को कहते हैं सोरी वर्णो के सम्हो को क्या कहते हैं तो वर्णो के सम्हो को आप सभी को पता है शब्द कहते हैं उसके बाद देख लेते हैं अगला बढ़ते हैं आगे गीता अंजली के रचनाकार कौन है तो रवीन दरनाथ टैगूर और गोदान के लेखक मुंसी प्रेमचन जी आप सभी को पता है 1936 का उपन्यास है जो कि प्रेमचन जी का अंतिम परोड उपन्यास माना जाता है बढ़ते हैं आगे परचन संक्या चुराण में बगेली बोली का संबंद की सुख बोली से है तो पूर्वी हिंदी से है आउदी बगेली और छतिस गड़ी तीनों के बोलीों का संबंद पूर्वी हिंदी से हैं बारतिय सवीदान की आठवी अनुसूची में शामिल बाशाओ की संक्या बाईस है वर्तमान में जो बार किननम संद उधन और किस शन में जोड़ा गया ये मैं आपको पहले कई कर बारा बता चुका हूं बढ़ती है आगे परचान संक्या मारा 96 हland की आदी जन्नी है तो हिन्दी की आदी जन्नी संजित मानी जाती परें जाती है परति पादन किया है उसके बाद परसन संक्या निन्यान में वही मनुषय है जो मनुषय के लिए मरे के रचेता कौन है तो मैतली सरन गुप्ट जी उसके बाद देख लेते हैं अगला परशन अमिय हलाल मद भरे सेथ शाम रतनार जीयत मरत जुगे जुगे परत जेही चितवत एक बार जो ये पंक्ती है रसलीन जी की है उसके बाद देख लेते हैं इंदी कावे की सब परकार की रचनाशेली के उपर गोश्वामी ने अपना उचा आसन पर शिटित किया है यह उच ताउर किसी को पराप्त नहीं यह कतन किसका है तो आचारिय रामचंजर शुकल जी का यह कतन है उसके बाद देख लेते हैं परशन संख्या 102 सेना पती के गुरु कोन है तो सेना पती के गुरु माने जाते हैं ही रामनी दिख्षित उसके बाद देख लेते हैं अगला परशन यात्रा विर्ट सुबह के रंग के रचनाकार माने जाते हैं अमरित राय जिनोंने जो है मुंसी प्रेम चंद जी की जो है जीवन परादारी जीव ने भी लिखे है जो जिसका नाम है कलम का सिपाही बढ़ते हैं अगला परशन परशन संक्या 4104 सिदो की बाशा को आलो आंदारी बाशा किसने कहा तो हर परशाज सास्त्री ने वेरी इंपोर्टेंट परशन है सिदो की बाशा को जो है आलो आंदारी नाम दिया और परशत सास्त्री ने उसके बाद बात करे आगे परशन परशन संक्या 150 इह तो जग जाही ही रहे की BROWNनंद के बारशा है लेकिन की साल उचक ने कहा है की AW shave performanceर नहीं इत्जारी परशनी पत्रीगा में कहा गया है कि यह तो जग जाईर है कि रामानन्द के बारा सिश्य है लेकिन जो है रामानन्द के बारा सिश्य है नहीं साड़े बारा सिश्य है यह जो कथन कहा है नागरी परचानी पत्रीगा में कहा गया है पढ़ते हैं आगे पर्षन संक्या एक सोच है पिटवी राज रासों को हिंदी का वेर्थ महाबारत किसने कहा तो पिटवी राज रासों को हिंदी का वेर्थ मतलब बड़ा महाबारत किसने माना है तो ये माना है दस रश्यर माने उसके बाद देख लेते हैं अगला पर्शन कवीता की तीसरी आँख के रचेता कौन है तो परवाकर छेत्रिय जो है कवीता की तीसरी आँख जो रचना के रचना करमाने जाते हैं उसके बाद पर्शन संक्या एक सो आठ छटा दसक के रचेता कौन है तो छटा दसक के रचेता है विजय देव नारे निसाही उसके बाद देख लेते हैं अगला पर्शन पर्शन संक्या 109 निराला आतम हंता आस्ता के रचेता कौन है तो निरालो आतम हंता आस्ता के रचेता माने जाते है दूदनात सिंग उसके बाद देख लेते हैं परचन संक्या 110 आदुनिक हिंदी आलोचना के बीज शब्द के रचेता कौन है तो यानि कि इस जो रचना के रचेता कौन है आदुनिक हिंदी आलोचना के बीज शब्द ये जो रचना है इसके रचेता है हरीवन्स राय बच्चन सिंग पढ़ते हैं आगे सोरी भई अरीवन्स राय बच्चन एक सकेड़ यहाँ पर आपको कन्फ्यूज नहीं होना है तो देख यहाँ पर आपको यह जो हरीवन्स राय बच्चन नहीं है यह दोक्टर बच्चन है भई यह आपको ध्यान रखना है डोक्टर बच्चन सिंग जो की एक आलोचक के रूप में परशिद हुए थे इंदी साहिते के अंतरगत महान साहितेकार के रूप में रही है डोक्टर बच्चन सिंग तो हरिवन सराई बच्चन अलग है और डोक्टर ब पूछ लिया जाए तो आप उनका सही आंसर दे सको तो बढ़ते हैं अगला पर्षन हमारा पर्षन संक्या 111 तो नए पर्तीमान पुराने निकष्च के रचेता कौन है तो लक्समी कान्त और कवीता के नए पर्तीमान के रचेता कौन है यह है नामवर शिंग नामवर शिग य अगर आजाए का नई कवीता के पुराने निकस तो लक्समी कांत और कवीता के नए परतीमान जो रचना है वो नामवर सिंग जी की है पढ़ते हैं आगे अगला परशन हमारा नागरी तेरी यह दसा कवीता किसकी है तो महावेर परशाद्य वेदी जी ने नागरी जो कि देव बढ़ाने का कारिय किया था जैसे कि उन्होंने शरस्वति पत्री का का जो संपाधन किया था तो उसमें जो है हिंदी को बढ़ावा दिया था बढ़ते हैं आगे अगला परशन हमारा परशन संक्या 113 मैं आरियों का दर्श बताने आया जिन समुक धन को तुछ बताने आया एक सेगिन वही यह दिखाई नहीं देरा शब्द तो थोड़ा सही रेज कर लेते हैं मैं आरियो का आदर्श बताने आया जन समुक धन को तुछ बताने आया यह जो पंक्ति है यह मैथली सरन गुप्त जी की है पढ़ते हैं आगे हर्दे दर्पन नामक गरंथ के रिचेता है। संक्ञा 1001 मुहमद चिंगी मुहिआ गगन डेराई धनी बिरहई को धनी हिया जहें असी अगीनी समाई जो ये पंग्ती है ये किसकी है तो ये पंग्ती जो है जैसी जो दुवारा लिखी गई सूफी कवी जैसी की है उसके बाद देख लेते हैं अगला पर्शन पर्शन संक्या पर्शन संक्या 116 देखते हैं अगला पर्शन है पर्शन संक्या 117 निर अंकुष अती नीडर रशिक जस रसना गायो या पंग्ती जो है किसके संदर्भ में कहीं गई है तो ये मीरा भाई जी के संदर्ग में कही गई है पढ़ते हैं आगे अगला परशन हमारा रितिकाल का वह कवी जिसने खड़ी बोली में जो है सहीत वशंत नामक परबंद रूप में कहानी लिखी वे रहे हैं चंद कवी उसके बाद बाद करें अगला परशन रितिकाल में किस कवी का उपनाम काष्ट जीवाश्वामी था तो ये था देव बनारस वाले का और उसके बाद बाद करें आगे हिंदी का परथम जैकावे कौन सा है तो खुमान रासो कुछ परशन आपको नई परशन भी आपको देखने को मिले है इस परशनों के PDF के माध्यम से और जो है हमने बहुत सारे परशनों निपरशनों को किया है जो कि परिक्षाओं में पूछे जाते हैं तो इसी परकार हम हर रोज जो है हिंदी विशे से सम्मंदिद एक क्लास आप लोगों के सामने अवश्य ले करके आते हैं वो साथ साथ जो है अब कई बार जो है दो क्लास भी कर लेते हैं तो इसी परकार संपून हिंदी विशे की तैयारी को हम आगे बढ़ाते हुए जो हैं अभी हाली में जो एंटी एनेट के परिक्षा होने जा रही है तो विश शोलुशन के साथ मैंने परचणों को कराया है हिंदी के परचण नाम से आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी उसमें एक एक परचणों का बिल्कुल विश सोलुशन के साथ कराया गरा है एक तथ्य के सबी जो एक पर्शन के जितने भी हमारे चार पॉइंट होते हैं उन सभी तथ्यों को हमने जो है explanation के साथ वह उत अच्छे से complete किया है आप लोगों के लिए काफी जो है helpful class रहेगी तो आप पिछे की class में जाकर के या फिर भी playlist में जाकर के हिंदी के पर्शन जिसमें कराई हुए है तो उनको विद एक विद शोलूशन के साथ पर्शनों को कराया गया है तो आप देख सकते हो और वीडियो पसंद आई तो आप लाइक करना दोस्टों के साथ शेयर करना चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको नोटिफिकेशन समय पर मिलता रही पढ़ते रहना आगे बढ़ते रहना भई लाइक और कमेंट अवश्य करें किया करो क्योंकि आपके लाइक और कमेंट चाहिए नेक्स्ट क्लास बनाने का मोटिवेशन भी मिलता है और मुझे ये भ थोड़ा सा सुजाओ भी दे सकते हो मैं उसी के अकोर्डिंग क्लास लाने के पूरी-पूरी कोशिश करूँगी तो एक बार फिर से कहाना चाते हूं मैं मैं वीडियो को लाइक शेयर और सस्क्राइब अवश्य कर लेना पढ़ते रहना आगे बढ़ते रहना थैंक्यू धन अवादे बढ़ते